नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे चार एन साठ MOSFET के बारे में और इसके बारे में बात करेंगे, प्लस इसकी, इसको लगाकर हम कैसे SMPS बना सकते हैं या कैसे SMPS बनती है और किस तरह चार एन साठ लगा के MOSFET लगा के SMPS को ऑपरेट किया जाता है। फुल सर्किट है SMPS का, वो आज हम कंप्लीट करेंगे चार एन साठ लगाकर। तो बेसिकली सबसे पहले जो मेन कंपोनेंट है इसके अंदर लगने वाला वो है चार एन साठ MOSFET. तो उसको, उसके बारे में थोड़ी सी नॉलेज होनी चाहिए आपको कि उसकी पिन डिटेल क्या होती है और उसकी टेस्टिंग क्या है, उसकी वर्किंग क्या है। वर्किंग के आधार पे तो हम पूरी पूरी SMPS लेंगे जिसके अंदर चार एन साठ लगा होगा, वो किस तरह काम करता है, सर्किट को किस तरह ऑपरेट करवाता है और कितने वोल्ट का वो आ, कितने वोल्ट के अंदर वो काम कर सकता है। तो आज हम बात करेंगे चार एन साठ MOSFET के आधार पे जो SMPS होती है उसके बारे में। तो सबसे पहले चार एन साठ जो है उसकी पिन डिटेल किस तरह होगी उसके बारे में जान लेते हैं कि ये जो चार एन साठ जो MOSFET होता है बेसिकली तीन पिन के अंदर आता है। सबसे पहले पिन होती है गेट, सेंटर वाली पिन ड्रेन और right hand side pin source pin होती है। यानी जब इसके गेट पे सिग्नल दिया जाएगा तो ड्रेन टू सोर्स ये सॉरी सोर्स टू ड्रेन ये सिग्नल पास आउट कर देगा। और ये जो ट्रांजिस्टर होता है ये एन चैनल के अंदर आता है, यानी एन चैनल के अंदर यूज किया जाता है। ये इसका डायग्राम है। और फिजिकल जो हमें MOSFET मिलता है वो इस तरह होता है जिसके ऊपर चार एन साठ मेंशन किया होता है। और ये दो तरह का आता है, एक तो फुली मेटल के अंदर यानी मेटल के अंदर आएगा, यानी इसके साथ हीट सिंक ऐड होगी, प्लस एक प्लास्टिक के अंदर आता है जिसके साथ हीट सिंक मेटल की नहीं होगी लेकिन वो हीट सिंक लगाने के लिए ऑप्शन दी जाती है। तो ये तो है चार एन साठ। अब बात करते हैं इसकी SMPS को अंदर लगा के इसको किस तरह यूज किया जाता है। तो वीडियो शुरू करने से पहले जिन्होंने भी अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कृपया वो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे लाइक और शेयर जरूर करें। तो टॉपिक शुरू करते हैं चार एन साठ के आधार पे SMPS। तो ये आप देख सकते हैं इसके अंदर चार एन साठ या टू एन साठ ये दोनों लगभग सेम है, इसकी वर्किंग में कोई फर्क नहीं है। आप चार एन साठ भी यहाँ पे लगा सकते हैं इस MOSFET की जगह और टू एन साठ भी लगा सकते हैं। तो फिलहाल जो है टू एन साठ और चार एन साठ सेम है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, आप एक दूसरे की जगह पे लगा सकते हैं, सर्किट आपका अच्छे से चलेगा, कोई वो दिक्कत वाली बात नहीं है। तो जो ये MOSFET लगा हुआ है ये देख सकते हैं, ये टू एन साठ MOSFET लगा हुआ है और ये पूरी पूरी एक सप्लाई बनी हुई है, यानी ये एक अडाप्टर का सर्किट है जिसके अंदर 12 वोल्ट और 2 एम्पेयर के लिए इसको काम में लिया गया है। यानी ये MOSFET लगा के 12 वोल्ट और 2 एम्पियर सर्किट को बनाया गया एक smps के आधार पे। तो ये किस तरह काम करता है, कैसे काम करता है, इसके बारे में करेंगे। और साथ साथ इसके साथ जो ये ट्रांसफार्मर फ्लाई बैक ट्रांसफार्मर लगाता है वो किस तरह काम करता है उसके बारे में करेंगे। क्योंकि इसके लिए मुझे कमेंट आया था, हमारे एक सब्सक्राइबर हैं, तो उनका नाम है महाकाल एस्ट्रोलॉजिस्ट सर्विस, यानी महाकाल एस्ट्रोलॉजिस्ट सर्विस। तो इनका ये चैनल, इनका यानी नाम है। और, और इसके साथ साथ इन्होंने जो लिखा है, मैं थोड़ा सा इसको हिंदी में कन्वर्ट कर देता हूँ कि हर ट्रांसफार्मर अल्टरनेटिव करंट पर काम करता है, और लेकिन यहाँ सर्किट में आपने बताया, बता रखा है कि फ्लाई बैक ट्रांसफार्मर के इनपुट में डायरेक्ट करंट दे सकते हैं। तो मैंने इसके अंदर थोड़ा सा आपको थोड़ा सा इसको समझना पड़ेगा कि मैंने इस ट्रांसफार्मर को डायरेक्ट करंट नहीं दिया है, मैंने एक ब्रिज पैकेज डायोड लगाया है, उसके द्वारा मैंने डीसी कन्वर्ट करके दिया इसको। ठीक है जी, ये आप सर्किट के अंदर देख सकते हैं, जो पहले वाले सर्किट देख सकते हैं जो मैंने smps का करवाया है। तो ये जो आप सर्किट देख सकते हैं कि ये जो हमारा फ्लाई बैक ट्रांसफार्मर है, ये पूरा पूरा एक फ्लाई बैक ट्रांसफार्मर है। इसके अंदर जो मैंने डायरेक्ट करंट ये दिया है, ये हमारा है डीसी करंट, यानी एसी तो इस साइड है, ये 220, जब ब्रिज डायोड लग गया यहाँ पे आ गया डीसी करंट। तो मैंने ये डीसी करंट इसकी एक पिन के ऊपर दिया है, यानी यहाँ पे डीसी सप्लाई दी है। लेकिन इस जो ये हमारा फ्लाई बैक ट्रांसफार्मर होता है, ये फ्राइट कोर के आधार पे बनाया जाता है। इसके अंदर ई और आई का प्रयोग नहीं किया जाए, यानी इसके अंदर आयरन यानी लोहे की रॉड जो लगी होती है आम ट्रांसफार्मर के अंदर, वो इसके अंदर प्रयोग नहीं किया जाता। इसके अंदर फ्राइड सिस्टम होता है, यानी मीन्स जैसे हमारे एक चीनी पत्थर होता है, उसी हिसाब से इसका ई दो बनाए जाते हैं, इस तरह ई दो बनाए जाते हैं, एक ई ये और एक ई ये। और जब इसको ट्रांसफार्मर बनाया जाता है तो दोनों को जोड़ दिया जाता है आपस के अंदर। ये कोई केमिकल से या किसी चीज से नहीं जुड़ता, ये दोनों को जोड़कर उस पर टेप लपेट दी जाती है कि या ये साथ में चिपके रहे। और जब ये इसके बीच में जो है यहाँ पे एक कॉइल लगाई जाती है प्लास्टिक के अंदर लपेट के, उसके अंदर सेकेंडरी और प्राइमरी वाइंडिंग बनाई जाती है। इस तरह ये फ्लाई ट्रांसफार्मर हमारा फ्लाई बैक ट्रांसफार्मर तैयार होता है। लेकिन इसके अंदर आयरन का प्रयोग नहीं किया जाता, नहीं यानी लोहे की जो ई और आई होती है, ई और आई होती है, जो हमारा स्टेप डाउन या स्टेप अप ट्रांसफार्मर होता है, बारह जीरो बारह, नौ जीरो नौ, छः जीरो छः जो ट्रांसफार्मर जो है वो हमारा होता है, उसके अंदर ई और आई का प्रयोग किया जाता है जो कि आयरन का होता है। इसके अंदर आयरन का प्रयोग कुछ भी नहीं होता, ये फ्राइट को transform means fly back transform होता है। और इसको ऑपरेट करवाने के लिए आपको कम से कम 700 वोल्ट यानी 600 से 700 वोल्ट से लेकर 1000 वोल्ट कम से कम चाहिए आपको इसको ऑपरेट करवाने के लिए। अगर आपको डायरेक्ट इसके ऊपर आप सप्लाई दे दोगे ये ऑन नहीं होगा, ना काम करेगा। लेकिन इसको ऑपरेट करवाने के लिए 700 से लेकर 1000 वोल्ट के करीब दिया जाएगा, जो कि डीसी फ्रिक्वेंसी के हिसाब से जनरेट होता है। तभी तो हम smps का प्रयोग करते हैं, यानी स्विच मोड पावर सप्लाई, यानी हम इसके अंदर एसी सप्लाई को सबसे पहले डीसी में कन्वर्ट करते हैं, फिर डीसी जब बन जाती है फिर उसी डीसी को फिर एसी फ्रिक्वेंसी में कन्वर्ट करते हैं, फिर उस एसी को हम ट्रांसफार्मर को देते हैं, तभी ये हमारा सर्किट अच्छे से काम करता है। और स्विचिंग जब दो बारी स्विचिंग इसके अंदर हो जाती है तो जो हमारा आउटपुट मिलता है smps के रूप में, जो हमारा आउटपुट मिलता है वो फिक्स हो जाता है, उसके अंदर उतार चढ़ाव नहीं होता। मीन्स आपकी एसी अगर कम ज्यादा हो रही है लेकिन आपका जो आउटपुट रहेगा इस smps के द्वारा जो आप सर्किट बनाओगे उसका जो आउटपुट रहेगा वो फिक्स रहेगा, वो कम ज्यादा नहीं होगा। अगर आप डायरेक्ट ट्रांसफार्मर से वोल्ट लेते हैं, फॉर एग्जाम्पल मैं एक ट्रांसफार्मर यूज कर रहा हूँ, आयरन कोर ट्रांसफार्मर है मेरे पास, उसको मैं 220 वोल्ट दे के उसको ऑपरेट करवा के आउटपुट ले रहा हूँ। लेकिन इस ट्रांसफार्मर के अंदर यानी आयरन कोर जो ट्रांसफार्मर होता है उसके अंदर अगर हमारा इनपुट सप्लाई कम हो जाएगी तो हमारा आउटपुट भी डाउन हो जाएगा। अगर इनपुट सप्लाई जो 230 की बजाय यहाँ पे 280 आ गई या 300 वोल्ट आ गए, अगर सप्लाई अप होती है तो ये ट्रांसफार्मर भी आउटपुट के रूप में सप्लाई को अप कर देगा। इसीलिए हम क्या प्रयोग करते हैं, smps का प्रयोग करते हैं, यानी स्विच मोड पावर सप्लाई का प्रयोग करते हैं, ताकि हमारा जो इनपुट है यानी जो सर्किट इस ब्रिज डायोड से जो पहले इनपुट आएगा ये 220, यहाँ पे चाहे 180 रह जाए या 140 रह जाए या 200 हो जाए, 240 हो जाए, 300 हो जाए, तो हमारा जो आउटपुट होगा ये आउटपुट जो ये smps आउटपुट निकालेगा वो फिक्स रहेगा, ना कि कम होगा ना ज्यादा। तो इसलिए हम फ्राइड कोर ट्रांसफार्मर यानी फ्लाई बैक ट्रांसफार्मर का यूज करके हम सर्किट को ऑपरेट करवाते हैं। इस फ्लाई बैक ट्रांसफार्मर को ऑन करने के लिए हमें 600 से लेके 1000 वोल्ट चाहिए, वो भी किससे, स्विचिंग के द्वारा। तो वो किस तरह हम बनाएंगे वो इस smps के माध्यम से हमें पता लगेगा कि इस फ्राइड कोर ट्रांसफार्मर यानी फ्लाई बैक ट्रांसफार्मर को ऑन करने के लिए 1000 वोल्ट किस तरह जनरेट होते हैं और किस तरह ये काम करते हैं। लेकिन कईयों को डाउट रहता है कि सर 1000 अगर वोल्ट हैं तो मल्टीमीटर जो हमारा टेस्टिंग मल्टीमीटर होता है उसके अंदर लास्ट रेंज ही 1000 होती है, या कई जो नए मल्टीमीटर उसके अंदर सौ की, अ, छह सौ या 700 की रेंज होती है एसी सप्लाई चेक करने के लिए, या डीसी सप्लाई चेक करने के लिए 600 की रेंज होती है, या जो हमारे लास्ट जो मल्टीमीटर आते हैं उसके अंदर 1000 की रेंज होती है। तो हमें कैसे पता लगेगा कि यहाँ पे इस जगह पे हमारा वोल्ट एक हज़ार बन रहा है या नहीं, तो वो भी मैं आपको इसके अंदर बता दूँगा किस तरह ऑपरेट होता है। तो ये हमारा फ्लाई बैक जो ट्रांसफार्मर होता है, इसको ऑन करने के लिए डायरेक्ट ये एसी पे ऑन नहीं होगा, इसको डीसी सप्लाई से ऑपरेट करवाया जाएगा। लेकिन डीसी सप्लाई की एक फ्रिक्वेंसी बनानी पड़ेगी हमें, एक यानी जिसे अल्टरनेटिव बनाना पड़ेगा करंट, ठीक है। वो अल्टरनेटिव किस तरह जनरेट किया जाता है डीसी को कन्वर्ट करके, तो वो इस सर्किट के अंदर आज हम करेंगे smps के अंदर। तो सबसे पहले ये जो आज का जो सर्किट हमारा smps है, ये है टू एन साठ, यानी mosfet के आधार पे जो smps काम करती है वो किस तरह। आपने आईसी के आधार पे तो देखिए जिसके अंदर अठतीस बयालीस आईसी है या अठतीस पैंतालीस है या अठतीस two N eight five IC भी होती है, तो वो अलग अलग आईसी के आधार पे भी जो होती है जिसे हम P W M I C बोलते हैं। तो आज हम बात करेंगे जो mosfet के आधार पे जो आईसी है तो वो किस तरह काम करती है। तो सबसे पहले जो हमारी एसी सप्लाई है, एसी सप्लाई को हम सबसे पहले डीसी में कन्वर्ट करेंगे, क्योंकि ये पूरा सर्किट डीसी पे ऑपरेट होता है। लेकिन यहाँ पे जो ट्रांसफार्मर को एसी फ्रिक्वेंसी किस तरह बनेगी वो भी आज बात करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम जो ब्रिज डायोड है ये यानी चार डायोड हम लगाएँगे इसके ऊपर। तो चार डायोड क्यों लगाए जाते हैं ये मैंने काफी बार करवा चुका हूँ कि जो हमारी न्यूट्रल और फेस होता है, न्यूट्रल और फेस के अंदर अगर हम एक डायोड न्यूट्रल के अंदर और एक हम फेस के अंदर लगाते हैं तो उसे बोलते हैं हाफ वेव, ठीक है जी। अगर हमने फुल वेव करना है, एक प्लस एक माइनस के अंदर लगा दिया तो वो होगा फुल वेव। और एक होता है ब्रिज, ब्रिज के अंदर क्या होता है कि इस चार डायोड लगाने का मकसद ये होता है कि न्यूट्रल के अंदर जो सप्लाई आ रही है उसके अंदर कुछ यानी पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन भी होते हैं, ठीक है, और फेस के अंदर कुछ नेगेटिव इलेक्ट्रॉन होते हैं, और उन दोनों को फेस और न्यूट्रल के दोनों इलेक्ट्रॉन को इकट्ठा करने के लिए हम चार डायोड लगाते हैं, जिससे हमें इसकी, इसके अंदर जो पॉजिटिव सिग्नल है और इसके अंदर जो नेगेटिव सिग्नल है फेस के अंदर, वो पूरा पूरा यानी इस डायोड के माध्यम से फिल्टर होके हमें आउटपुट के रूप में यहाँ पे मिल जाए प्लस और माइनस सप्लाई, ठीक है जी। अब ये प्लस और माइनस कैसे निकाल रहे हैं ये तो आपको ब्रिज डायोड देखना पड़ेगा सर्किट, मैंने पहले भी इसकी वीडियो अपलोड कर सके कर रखी है ब्रिज एंड फिल्टर स्टेज के माध्यम से, ताकि वो किस तरह डीसी हमारी बनती है। तो जहाँ पे हमें क्या मिल गया, इस जगह पे पॉजिटिव और इस जगह पे मुझे मिल गई नेगेटिव सप्लाई, ठीक है जी। तो ये अगर ब्रिज डायोड से हमने नेगेटिव सप्लाई बना ली है। अब ये पॉजिटिव सप्लाई डायरेक्ट मैंने एक ट्रांसफार्मर पर दे दी है एक पिन के ऊपर, और अब क्या किया गया, एक वन मेगा ओम की रजिस्टर के माध्यम से mosfet के गेट पे सप्लाई दी गई है और इसका ड्रेन पॉइंट को डायरेक्ट एक S M S M transformer के साथ जोड़ दिया गया है। और दूसरी साइड जो है mosfet के मैंने यहाँ पे ये सप्लाई दे दी है इसको जो हमारी है नेगेटिव सप्लाई यानी ग्राउंड। ये जो सिंबल दिखाया गया और ये सिंबल मीन्स ये ग्राउंड का है, यानी इसके ऊपर जो जो ये ब्लैक किया गया पूरा, तो इसको एक समझाने का मेथड है कि ये जो ब्लैक किया गया मीन्स ये ब्लैक है, तो ये यहाँ पे क्या है माइनस है, यहाँ पे ग्राउंड है। तो ग्राउंड एक वन आर के रजिस्टर के माध्यम से हमने इसको नेगेटिव सप्लाई दे दी है। अब इस MOSFET को एक बार तो ये रजिस्टर के माध्यम से वोल्ट मिलेंगे, जिससे ये एक बार कुछ सेकंड के लिए ऑन होगा, जिससे इस ट्रांसफार्मर के अंदर कुछ सप्लाई जनरेट होगी। वही सप्लाई हम फीडबैक के रूप में ये जो दो ड्राइवर लगे हुए हैं हमारे ट्रांजिस्टर, एक कौन सा है, एक तो हमारा एस नब्बे चौदह जो कि एन पी एन है, ये जो एस नब्बे है ये हमारा है एन पी एन, और एक है नब्बे पंद्रह जो कि पी एन पी है। तो ये ट्रांजिस्टर क्यों लगाए गए हैं, ये ड्राइवर का काम करते हैं। ड्राइवर का काम होता है इस MOSFET को जब ये एक बार इसको वोल्ट मिलेंगे तो दूसरी बार वोल्ट कहाँ से आएँगे, ये ड्राइवर ट्रांसफार्मर ऑन हो जाएगा। तब जब ये ड्राइवर ट्रांसफार्मर ऑन होगा तब यहाँ पे एक इसके गेट के ऊपर ये पल्स देता रहेगा, एक बार यानी पल्स देगा हाई की और एक बार लो चले जाएगा, फिर एक हाई की आएगी फिर लो। जब ये हाई और लो की पल्स इस पे आएगी यानी एक बार इस पे पॉजिटिव आएगा एक बार नेगेटिव, जब इसके ऊपर पॉजिटिव सप्लाई जाएगी तो ये ऑन होगा। ऑन होने के बाद यहाँ से यहाँ यानी सोर्स टू ड्रेन ये कौन सी पल्स जनरेट करेगा इस जगह पे, नेगेटिव पल्स, ठीक है। फिर जब ये ऑन होगा फिर ये नेगेटिव पल्स, फिर एक ये पॉजिटिव पल्स, फिर एक ये नेगेटिव, यानी एक बार ये ट्रांजिस्टर ऑन होगा एक बार ऑफ होगा, जिससे यहाँ पे पल्स जनरेट होगी हाई और लो, हाई और लो, जिसे ऑन ऑफ ऑन ऑफ करेगा, high low high low pulse generate होगी, जिससे जब ये अल्टरनेटिव करंट के अंदर जनरेट हो जाएगा यानी एक हजार के ऊपर वोल्ट चला जाएगा तब ये ट्रांसफार्मर रेगुलर ऑन रह जाएगा। और जब ये रेगुलर ऑन रहेगा तो ये सेकेंडरी वाइंडिंग के अंदर भी वोल्ट ट्रांसफॉर्म कर देगा। जब यहाँ पे ट्रांसफर हो गया वोल्ट तो आप एक डायोड लगा के इसको डीसी में कन्वर्ट करके पॉजिटिव सप्लाई बना सकते हैं और एक डायोड उल्टा लगा के नेगेटिव सप्लाई बना सकते हैं, जहाँ पे पॉजिटिव और नेगेटिव सप्लाई बन जाएगी। अब इस नेगेटिव और पॉजिटिव सप्लाई को रेगुलर चलाने के लिए या कोई शॉर्ट सर्किट के लिए आपको एक फीडबैक सिग्नल चाहिए इसके, इस MOSFET के लिए। तो वो फीडबैक सिग्नल किससे बनाया गया हमारा, जो कि ऑप्टो कपलर आईसी है पीसी आठ सौ सत्रह, ये आईसी लगाई गई है, ठीक है जी। इसको एक जगह पे नेगेटिव सप्लाई दे दिया, दूसरी जगह पे ये पॉजिटिव सप्लाई दे दी गई है, यानी इस पिन नंबर एक और दो के ऊपर नेगेटिव और पॉजिटिव सप्लाई दे दी गई है। जब भी वोल्ट 11 वोल्ट से ऊपर चले जाएँगे तो ये पास आउट वोल्ट कर देगा, जिससे ये ऑन हो जाएगी। ऑन होने के बाद यहाँ के जो वोल्ट है जो अमीटर पिन के ऊपर ट्रांसफर कर देगी, जो हाई वोल्ट है वही अमीटर वोल्ट जाएँगे इसके बेस पे, यानी यहाँ पे अगर पॉजिटिव वोल्ट आ जाएँगे क्योंकि ये एनपीएन ट्रांजिस्टर है, इसके माध्यम से यहाँ पे जब पॉजिटिव वोल्ट आएँगे तो ये ट्रांजिस्टर ऑन हो जाएगा। ऑन होने के बाद एमिटर कलेक्टर जंक्शन जुड़ेगा। यहाँ पर क्या होगा, जो यहाँ पे पॉजिटिव वोल्ट है वो डायरेक्ट ग्राउंड हो जाएंगे, मीन्स नेगेटिव हो जाएंगे, मीन्स जीरो वोल्ट हो जाएंगे। जीरो वोल्ट होने के बाद इसके जो mosfet के बेस के गेट के ऊपर जीरो वोल्ट हो जाएंगे, वो कभी भी हाई लो नहीं होंगे, जीरो ही रहेंगे जब तक ये ट्रांजिस्टर ऑन है। कौन सा, एस नब्बे चौदह, क्योंकि ये एनपीएन ट्रांजिस्टर है। जब तक ये ऑन रहेगा तब तक यहाँ पे जीरो वोल्ट रहेंगे। जब जीरो वोल्ट रहेंगे तो ये mosfet ऑफ रहेगा और आपका एसएम ऑफ रहेगा, जिससे क्या है, कोई भी शॉर्ट सर्किट जब तक रहेगा तब तक ये ऑन नहीं होने देगा। जैसे हमने यहाँ पे शॉर्ट सर्किट हटा दिया हमने, तो ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे ऑफ हो जाएगा, जिससे ये नेगेटिव जंक्शन टूट जाएगा और इस पे पॉजिटिव सप्लाई जाना बंद हो जाएगी और इसको डायरेक्ट नेगेटिव सप्लाई मिलनी शुरू हो जाएगी। कहाँ से, इस रजिस्टर के माध्यम से 417 ओम और इसके माध्यम से यहाँ पे इसको नेगेटिव सप्लाई, तो सॉरी पॉजिटिव सप्लाई होगी। और जैसे ही नेगेटिव सप्लाई आएगी इसके गेट पे तो ये ऑटोमेटिकली ऑन कर देगा। नेगेटिव सप्लाई के लिए पीएफ कैपेसिटर और इसको फीडबैक के लिए 470 लगाई गई है नेगेटिव के लिए। जैसे नेगेटिव सप्लाई आएगी नब्बे पंद्रह पे तो ये ऑन होके ये एमिटर कलेक्टर जंक्शन एक बार ये जोड़ेगा, एक बार ये जोड़ेगा, जिससे हाई और लो यानी नब्बे चौदह जो है नेगेटिव सिग्नल और नब्बे पंद्रह जो है वो पॉजिटिव सिग्नल पास आउट करता रहेगा, जिससे हाई और लो सिग्नल जाता रहेगा, जिससे हमारा mosfet है ऑन रहेगा। ऑन रहने के बाद यहाँ पे फ्रिक्वेंसी फिर से जनरेट होगी, फिर वही आउटपुट हमें मिलता रहेगा। इस तरह ये एक mosfet काम करता है हमारा, और जिसके अंदर टू एन साठ या चार एन साठ mosfet लगा होता है, उसके आधार पे जो smps बनाई जाती है वो आपके सामने किस तरह काम करती है। ये दोनों ट्रांसफार्मर ड्राइवर का काम करते हैं, प्लस एज ए सिक्योरिटी का काम करते हैं ये दोनों ट्रांजिस्टर। जब भी ये दोनों ट्रांजिस्टर खराब हो जाएंगे तो आपका mosfet ऑन नहीं होगा, जिससे आउटपुट बंद हो जाएगा। अब फॉल्ट की बात करते हैं कि इसको किस तरह हम चेक करेंगे कि ये काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। जैसे ही इसके ऊपर सप्लाई दी जाएगी mosfet के गेट पे, तो आप ट्रांसफार्मर की इस टर्न पे या इस mosfet के इस पिन के ऊपर आप मल्टीमीटर की एक प्रोब रखेंगे, जिसकी रेंज डीसी रेंज जो है, मल्टीमीटर डीसी रेंज जो होती है मल्टीमीटर की चेक करने की, वो आपकी 600 या 1000 के अंदर मल्टीमीटर सेट होना चाहिए। 1000 या 600 के अंदर आप मल्टीमीटर की यहाँ पे पॉजिटिव प्रोब लगाओगे, नेगेटिव आप जहाँ पे भी आपको मिल रही है, ये कैपेसिटर पे नेगेटिव वोल्ट है या डायोड पे नेगेटिव वोल्ट है, वहां पे लगाएंगे और एक पिन को इसके इस पिन पे लगाएंगे ट्रांसफार्मर की। अगर यहाँ पे 1000 वोल्ट या 600 वोल्ट आ रहे हैं तो ये आपका mosfet काम कर रहा है, आपकी सप्लाई ओके है। अगर यहाँ पे वोल्ट नहीं मिल रहे मीन्स ये ट्रांसफार्मर, ये सॉरी ये mosfet ऑफ है। और mosfet को आपको चेक करने का मेथड मैंने बता दिया किस तरह आपने चेक करना है। mosfet को चेक करने का मेथड बिल्कुल सिंपल है।
mosfet को अगर आपने चेक करना है तो इसका ड्रेन पॉइंट और सोर्स पॉइंट सिर्फ यही दो चेक होते हैं। गेट के ऊपर इस mosfet की वैल्यू नहीं आती, क्योंकि इस mosfet के अंदर आप देख सकते हो यहाँ पे क्या लगा हुआ है, एक डायोड लगा हुआ है। तो सिर्फ इस डायोड की वैल्यू यहाँ पे शो होती है। जैसे हम एक डायोड चेक करते हैं उसी तरह से ये ट्रांज mosfet चेक होगा। तो जो डायोड का ये पॉइंट होता है ये था कैथोड, और ये जो इधर वाला अनोड, अनोड मीन यहाँ पे पॉजिटिव प्रोब और कैथोड वाले यानी ड्रेन पॉइंट पे नेगेटिव प्रोब, यानी यहाँ पे ब्लैक प्रोब और यहाँ पे रेड प्रोब अगर रखोगे तो वैल्यू आपकी 550 के करीब आनी चाहिए। अगर आपने प्रोब उल्टी कर दी है, मान लो चेंज कर दिया, मीन्स ब्लैक की जगह जगह पे रेड प्रोब और रेड की जगह पे आपने ब्लैक प्रोब लगाई है तो वैल्यू नहीं आनी चाहिए, सिर्फ एक साइड वैल्यू आनी चाहिए mosfet की। अगर एक साइड वैल्यू आ रही है वो वैल्यू लगभग 500 से ऊपर है, 500, 550, 600 करीब है, तो आपका ये चार एन साठ या टू एन साठ mosfet है, बिल्कुल ओके, आप इसे यूज कर सकते हैं। तो ये तो है mosfet को चेक करने का मेथड। तो मैंने आपको बता दिया किस तरह सप्लाई काम करती है हमारी। अगर फिर भी कोई डाउट रहेगा तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। तब तक के लिए धन्यवाद।